इस वक्त हम लोग मुझूद हैं के थ्वडा गाउं में यहां पर हाल ही में घटना हुई 36 भेड जो की बिजली की चपेट में आने से उसके करंट लगने से जिनकी मोत हो गई और जो एक गरीब परिवार है जिनके छोटे-छोटे बच्चे हैं जिनका एक आय का यही एक सादन था जिनका एक यही एक जरिया था अब उनकी रोजी-रोटी हमेशा के लिए जो पूरे तरीके से खतम हो चुकी है वो एक बिजली विभाग की लापरवाई के करण जो 36 भेडे मर चुकी हैं बताया यह जा रहा है कि एक भेड की कीमत 14-15,000 रुपे यानि कि 36 भेडों की जो क कीमत 5-6,000 रुपे थी और यही एक सादन था इस गरीब परिवार का जो अब पूरे तरीके से खत्म हो चुका है चपरा गंगोरा का मामला बताया जा रहा है वहां पर यह लोग क्योंकि चारे की बहुत बड़ी समस्या है उसको देखते हुए चपरा गंगोरा के जो जंगल मर गई और 36 भेड़ हमेशा हमेश के लिए दुनिया साल विदा कह गई अच्छा मेहमुदी जी क्या हुआ था कैसे मरी भीड़ आपकी चरान लेगो लालो ने चरान लेगो तो नुकनी खेत में बिजड़ेता रही अच्छा तो वहां कोई खंबा था हां खंबा था हां कम 20 साल होगी 20 साल से रहा है इसके लाव और चुछ करते हैं अप लोग कुछ ना करें कोई मंजूरी ना करें कोई कुछ कर दो बहुत पालते हो और गुजार करता हूं तो आप लोग क्या चाहती हैं परसासन से मदद मिल जा बच्छा पड़ जाएं चोट मट बारा कन कोई म अब कैसे गुजारा करेंगी कैसे करांगा कुछ भी ना हमार प्यत कहा है अब लोग मदद चाहते हैं किया मदद चाहते हैं सिरकार कोई मदद लगा दे इसलाम जी मतलब इसलाम जी गाउं कुन साथ पैथवाड़ा इसलाम जी यह हादसा जो 36 बेटे मरी हैं किस तरीके से ने कोई चारा धाही ना हैं करेथवाड़ा में तो यहां चलने के लिए इसलाम जाने के यह ते गंगोरे गाउं में तो वहाँ पारड़ में हैं पार्टा वहां चलाते थे तो कोई उनका मतलब विजडी का करन्ट उतर सुद्द वहां जारी थी स्थिए तक्रेंट को जैसे बच्चा भी देख रहे हो, बच्चा ना कोई पढ़ाने को है, गरीब आदमी है, उन नहीं पालते थे, उनसे ही गुजरा करते हैं, वास्ता में बात भी सही है, और कोई मदद नहीं है, इनकी कोई भी, वो ही एक रोजी रोटी के अर्ला ने अस्वाग बना रखा था, वो उन प्रिसासन को, दी है मेरे क्याल में, तो क्या चाहते हैं आप, यहीं चाहते हैं, कोई सहायता मिलें वच्चों के लिए, जो इनका पालन हो, अगर कोई संस्ता आपकी मदद करना चाहा है, तो आप से कैसे संप्रेट करेगी, क्या नम्बर है इनका परिवार का, परिवार का आपको दे देंगे, नम्मर है जी, 781 क्यान में, 6427 बान में, एक बर और बतांगा, 781 क्यान में, 6427 बान में,